अगर आप अपनी लाइफ में कामयाब होना चाहते हैं या आप कोई भी काम करते हैं तो आप अपने पेरेंट्स का आशीर्वाद लें, उनकी ब्लेसिंग्स लें और आपके पेरेंट्स आपको सच्चे दिल से आशीर्वाद देंगे, आपको ब्लेसिंग्स देंगे कि आप अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ें, कामयाब हों, आपके रास्ते में कोई मुश्किल ना आए, आप जो भी काम करें उसमें आप आगे बढ़ें और अपने जीवन में खुश रहें। क्योंकि बच्चों की कामयाबी देखकर माँ बाप खुश होते हैं। वही सोचते हैं कि हमारे बच्चे हमारे संस, दिए हुए संस्कारों पर चल रहे हैं और वो अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ेंगे, कामयाब होंगे। उन्हें आपसे ही उम्मीद होती है और आपको भी अच्छा लगता है कि आपके पेरेंट्स ने आपको आशीर्वाद दिया है, आपको ब्लेसिंग्स दिए हैं, आपको सपोर्ट कर रहे हैं और आपके जीवन में आगे बढ़ने की कामना कर रहे हैं कि आप अपने जीवन में आगे बढ़ें, कामयाब हों और हर मुश्किल से आप दूर रहें। आपको भी अच्छा लगता है कि आपके पेरेंट्स आपके साथ हैं, आपको सपोर्ट कर रहे हैं। हर किसी को अपने पेरेंट्स के रिस्पेक्ट करनी चाहिए। अगर आप अपने पेरेंट्स की रिस्पेक्ट करोगे तो वो आपको सच्चे दिल से आशीर्वाद देंगे कि हमारा बच्चा अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़े, कामयाब हो, वो जो भी करे उसे कामयाबी मिले, उसकी ज़िंदगी में कोई दुख तकलीफ़, कोई मुश्किल ना आए, बल्कि वो अपनी ज़िंदगी को हंसी खुशी जी। और आपको भी अपने फ़र्ज़ पूरे करने होंगे कि आपको अपने माता पिता का आदर सम्मान करना होगा। उनको कभी भी आप बुरा ना बोलें, उनके साथ आप कभी बुरा बर्ताव ना करें। आप हर किसी से आशीर्वाद लें, हर किसी की ब्लेसिंग्स लें, ना कि उनकी आप बददुआ लें, ना कि आप उनके बारे ये बोलें ये बुरे हैं, ये मेरे मैच के नहीं हैं, ये मुझसे गरीब हैं, ऐसे मत, क्योंकि हर किसी का आशीर्वाद आपको ज़िंदगी में आगे लेके जा सकता है, आपको कामयाब कर सकता है। अगर आप ये सोच रखेंगे कि ये गरीब है और मैं इसका आशीर्वाद क्यों लूँ, तो ये आपकी सोच गलत है। क्या क्या फ़र्क पड़ता है कि वो गरीब है या अमीर है, वो आपको सच्चे दिल से आशीर्वाद दे रहा है, आप उसका आशीर्वाद लें और आप अपने जीवन में आगे बढ़ते रहें और आप कामयाब होंगे। अगर आप मन में ये फ़र्क रखेंगे कि ये गरीब है, मैं इसका आशीर्वाद क्यों लूँ, तो आप ज़िंदगी में कभी नहीं आगे बढ़ सकते, क्योंकि आप अपने मन में ऐसी सोच लेके रख रहे हैं। अगर आप हर किसी के लिए मन में कोई सोच ना लेके रखें, बल्कि हर किसी के साथ प्यार से रहें, हर किसी की रिस्पेक्ट करें और हर किसी का आशीर्वाद लेंगे, तो आप अपने ज़िंदगी में स्वयं आगे बढ़ेंगे और आपको कभी भी ज़िंदगी में मुश्किलें नहीं आएंगी। ईश्वर का भी आशीर्वाद लें, क्योंकि ईश्वर का दिया हुआ आशीर्वाद सबसे शक्तिशाली होता है। क्योंकि ईश्वर के आगे अगर आप प्रार्थना करेंगे, उसके आगे आप ये प्रार्थना करेंगे कि हे ईश्वर, आप अपना आशीर्वाद मुझे दें कि मैं अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ूं, कामयाब हूं और अपने माता-पिता का आदर सम्मान करूं, तो ईश्वर आपको स्वयं आशीर्वाद देंगे और आपकी रक्षा करेंगे, आपके अंग संग होंगे, क्योंकि आप उनसे सच्चे दिल से प्रार्थना कर रहे हैं, आप उनसे सच्चे दिल से आशीर्वाद मांग रहे हैं और ईश्वर आपकी हर वक्त रक्षा करेंगे और आपके साथ होंगे और आपको आपकी ज़िंदगी में जो आप बनना चाहते हैं, जो आप करना चाहते हैं, आप अपनी मंजिल तक पहुंचेंगे और आप कामयाब हो जाएंगे। माँ बाप का आशीर्वाद सबसे बड़ा शक्तिशाली होता है, क्योंकि अगर आप अपने माता पिता के साथ जैसा भी बर्ताव करें, जैसा भी आप उनके साथ बिहेव करें, पर उनके मन में कोई भी वैर विरोध नहीं होता, कोई भी उनके मन में ये नहीं होता कि हमारे बच्चों ने हमारे साथ इस तरीके से बर्ताव किया है, बल्कि उनके मन में ये होता है कि हमारे बच्चे आगे बढ़ें, अपने जीवन में हर मुश्किल रास्ते को पार करें और ईश्वर के आगे वही प्रार्थना करते हैं कि हमारे बच्चों को कभी भी कोई मुश्किल ना आए और वो अपना जीवन खुशी-खुशी जिएं और कामयाब हों।
क्योंकि माता पिता को ही अपने बच्चों पर उम्मीद होती है, वही ही उनकी उनकी उम्मीद होते हैं और माता पिता हमेशा ही अपने बच्चों को आशीर्वाद देते हैं कि वो अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ते रहें और कभी भी कोई मुश्किल उनके जीवन में ना आए। पर बच्चे स्वार्थी होते हैं जो अपने माता पिता की रिस्पेक्ट नहीं करते, उनके साथ दो मीठे बोल नहीं बोलते, उनका आदर नहीं करते, बल्कि माता पिता इस दुख को अपने मन में छुपाए रखते हैं और ये सोचते हैं कि हमने अपने बच्चों के लिए क्या किया, हमने अपना सारा जीवन अपने बच्चों के लिए लगा दिया और ये हमारे साथ आज इस तरह से बर्ताव कर रहे हैं। पर माता पिता उस चीज़ को भूल जाते हैं और अब भगवान से यही दुआ मांगते हैं कि हे ईश्वर, हमारे बच्चे कभी भी किसी मुश्किल में ना आए और वो अपने जीवन में आगे बढ़ते रहें। क्योंकि माता पिता का दिया हुआ आशीर्वाद आपको हर मुश्किल रास्ते से निकालता है, आपकी हर प्रॉब्लम को सॉल्व करता है, क्योंकि उनकी दुआ स्वयं ईश्वर तक कबूल होती है और ईश्वर आपकी माता पिता की दुआ ज़रूर सुनता है और वो एक आशीर्वाद बनकर आप तक पहुंचती है। और आपका भी फ़र्ज़ बनता है कि अगर आपके माता पिता आपके लिए ईश्वर से प्रार्थना करते हैं, आपको आशीर्वाद देते हैं, तो आप उनका धन्यवाद करें। आप उनको वो ये कहें कि हे मम्मी, हे पापा, आपने जो मुझे आशीर्वाद दिया है, आप मुझे जो हर रोज़ आशीर्वाद देते हैं, मैं अपने जीवन में आगे बढ़ रहा हूँ, मुझे कोई मुश्किल नहीं आ रही है और मैं कामयाब हो चुका हूँ। आप जब सुबह स्कूल जाते हैं, कॉलेज जाते हैं, ऑफिस जाते हैं, तो आप अपने माता पिता का आशीर्वाद लेके जाएं। अगर आप अपने माता पिता का रोज आशीर्वाद लेके जाएंगे तो आप अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ते जाएंगे, कोई भी मुश्किल नहीं आएगी, बल्कि आप कामयाब हो जाएंगे। और आपको भी अच्छा लगेगा कि हमारे साथ हमारे माता पिता का आशीर्वाद है, वो शक्ति है जिसके साथ हम हर मुश्किल हमारी दूर हो जाती है और हम अपनी मंजिल तक पहुंच जाते हैं। और आप ईश्वर का भी स्वयं आशीर्वाद लें, क्योंकि ईश्वर भी हमारे अंग संग होता है, हमारी सहायता करता है, हमारे हर मुश्किल को दूर करता है और हमारी मंजिल तक हमें पहुंचा देता है। किसी का भी आशीर्वाद लें तो आप ज़रूर आगे बढ़ेंगे, क्योंकि आशीर्वाद जो होता है वो हमारी शक्ति बन जाता है, वो हमारे हर मुश्किल रास्ते को दूर कर देता है और हमारी हर मंजिल आसान हो जाती है और हम अपने जीवन में आगे बढ़ते रहते हैं।
हमें अपने बच्चों को भी ये सिखाना चाहिए, उन्हें समझाना चाहिए, ये संस्कार देने चाहिए कि हमें अपने बड़ों का आशीर्वाद लेना चाहिए, चाहे वो हमारे पेरेंट्स हों, चाहे वो हमारे दादा दादी हों, कोई भी बड़े हों, हमें उनका आशीर्वाद लेकर अपनी ज़िंदगी की शुरुआत करनी चाहिए, अपने दिन की शुरुआत करनी चाहिए और तभी ही हम आगे बढ़ सकेंगे और अपनी मंजिल तक पहुँच सकेंगे। और हमें जब कोई भी मुश्किल आएगी तो वो आसान हो जाएगी, वो दूर हो जाएगी, क्योंकि हमारा, हमारे सर पर हमारे पेरेंट्स का आशीर्वाद होगा, हमारे बड़ों का आशीर्वाद होगा और हमें कोई मुश्किल नहीं होगी। अगर हम उनका आशीर्वाद नहीं लेंगे तो हम अपने जीवन में सबसे बड़ी गलती कर रहे हैं, सबसे बड़ी भूल कर रहे हैं। हम ये सोचते हैं कि हम अपने बल पर ही कामयाब हो रहे हैं, हम अपने बल पर ही आगे बढ़ रहे हैं, पर वो कुछ ही समय की होती है। फिर आपको जब दुख लगता है कि हमें यहाँ पर नुकसान हुआ है, हमें यहाँ पर हम पूछा ही नहीं गया, तो आपको उस वक्त दुख लगता है कि अगर हमने अपने माता-पिता का आशीर्वाद लिया होता, अपने बड़ों का आशीर्वाद लिया होता, तो आज हम अपने जीवन में आगे बढ़ रहे होते, हम कामयाब हो जा हो, हो गए होते और हमारी ज़िंदगी में कोई मुश्किल नहीं आती। अगर कोई मुश्किल आती भी है तो हमारे सर पर हमारे माता-पिता का आशीर्वाद होता है, वो जल्द ही हल हो जाती है और हमारा ईश्वर हमारा साथ देता है, क्योंकि हमें हमारे माता-पिता का और हमारे ईश्वर का आशीर्वाद हमारे साथ होता है तो हमें पूरा विश्वास होता है कि हमारे सर के ऊपर हमारे माता-पिता का और हमारे ईश्वर का हाथ है, हमारी हर मुश्किल कट जाएगी, हल हो जाएगी और हम अपनी मंजिल तक पहुंच जाएंगे। अगर आप इस तरीके से अपने मन में विश्वास रखेंगे तो आप अपने जीवन में आगे बढ़ते रहेंगे और आप कभी भी कामयाब, कभी भी आप नाकामयाब नहीं होंगे, कभी भी आपको निराशा नहीं होगी। बस आपको अपने माता-पिता का आदर करना है, सम्मान करना है, उनका आशीर्वाद लेकर ही अपने दिन की शुरुआत करनी है। देखना आप अपनी मंजिल तक पहुंचेंगे और आपको भी अच्छा लगेगा कि हाँ, मैंने अपने माता-पिता का आशीर्वाद लिया है, उनका आदर करता हूँ, उनका सम्मान करता हूँ और आज ही मैं अपने जीवन में तभी ही आगे बढ़ पाया हूँ। अब मेरे काम में कोई मुश्किल नहीं है, मैं हर, हर काम हम पूरे बेखौफ से जीता हूँ, करता हूँ और किसी का मुझे डर नहीं है, क्योंकि आपको लगता है कि मेरे साथ मेरे माता-पिता हैं, क्योंकि उनके आशीर्वाद में वो आपके साथ होते हैं, हर वक्त उनका हाथ आपके सर पे होता है और आपको किसी से घबराने की, किसी से डरने की ज़रूरत नहीं, बल्कि आप अपने काम पर कंसंट्रेशन होके करें और आप अपने मंजिल तक ज़रूर पहुंचेंगे, क्योंकि आपके माता पिता का आशीर्वाद इतना शक्तिशाली होता है कि आप अपनी मंजिल तक पहुंच जाते हैं और आप कामयाब हो जाते हैं। और आपको भी अच्छा लगता है कि मेरे माता पिता ने जो मुझे आशीर्वाद दिया है, आज मैं उसी के ही सदका अपनी मंजिल तक पहुंच सका हूं, आज मैं कामयाब हो सका हूं। और मुझे भी अपने फ़र्ज़ निभाने हैं, मुझे भी अपने माता पिता का आदर सम्मान करना है और उनका स्वयं आशीर्वाद लेकर ही मुझे अपना काम करना है। अगर आप अपने माता पिता का और ईश्वर का आशीर्वाद लेंगे तो आप अपने जीवन में आगे बढ़ेंगे, कभी भी आपको निराशा नहीं मिलेगी, आप खुशी खुशी अपने जीवन को व्यतीत करेंगे। आज का वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.